हेलो एवरीवन, दोस्तों ये वीडियो मैं nra CET के रिगार्डिंग बना रहा हूँ। फाइनली काफ़ी लोगों ने बनाया था लेकिन मैंने नहीं बनाया था और फाइनली I gave up. आप लोगों के इतने सवाल आए कि I have to make this video, ठीक है। और इस वीडियो में मैं सिर्फ अपना पर्सनल ओपिनियन ही शेयर करूंगा आपके साथ, क्योंकि nra CET के रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन अभी हमारे पास नहीं है। बस इतना इन्फॉर्मेशन है कि nra का गठन, नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी का गठन हो चुका है जो कि CET conduct करेगी, ठीक है। तो इतना ही हमारे पास इंफॉर्मेशन है। और CET के रिगार्डिंग बीच-बीच में किसी वेबसाइट पे तो किसी न्यूज़पेपर में या किसी ग्रुप में न्यूज़ सर्कुलेट होती रहती है, लेकिन उस न्यूज़ की ऑथेंटिसिटी पे हम लोग भरोसा नहीं कर सकते क्योंकि कोई ऑफिशियल सोर्स से वो न्यूज़ नहीं निकलता है, ठीक है। अभी हाल में ही, अ, एक दो महीने पहले एक न्यूज़पेपर की कटिंग काफ़ी वायरल हो रही थी जिसमें CET का जिक्र था, ठीक है। तो काफ़ी सारे लोगों ने इसके बारे में बात की और यह कहा गया कि ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन जब तक नहीं आएगी तब तक ऐसे न्यूज़ पे भरोसा नहीं किया जा सकता है। CGL 2024 CET के थ्रू होगा कि नहीं ये बिल्कुल भी श्योर नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल सच बात है। तो हमारे पास कोई ऐसा सबूत नहीं है जिससे कि हम ये कह पाए कि CET जो है वो दो हज़ार, CGL 2024 का एग्जाम लेगी, बिल्कुल भी कोई सबूत नहीं है। लेकिन हमारे पास इस बात के लिए भी कोई सबूत नहीं है कि CET जो है वो CGL 2024 नहीं लेगी, ठीक है, बिल्कुल 50-50% चांस है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जो पैटर्न चेंज हुआ है CGL 2022 और 23 जिस पैटर्न पे हुआ है वो इस नज़रिए से उस पैटर्न को बदला गया था क्योंकि CET का जो पैटर्न है वो काफ़ी हद तक एक्सपेक्टेड है कि वैसा ही होगा। तो स्टूडेंट्स जो हैं, एस्पायरेंट्स जो है, पहले से ही अकस्टम्ड हो जाए उस पैटर्न के अकॉर्डिंग, इसलिए वो पैटर्न दो साल पहले ही ले आया गया है। तो CGL 2024 के होने की भी जित-, होने की जितनी संभावना है उतनी ही संभावना नहीं होने की भी है, ठीक है। लेकिन बेस्ट, बेस्ट है कि हम लोग बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स अपना अश्योर करके चले, ठीक है। अगर हम लोग अपने पढ़ाई पे पूरा फोकस करते हैं, CGL 2024 एक्सपेक्ट करते हैं कि CGL 2023 के जैसा ही होगा, उसी के बिहाफ पे अगर तैयारी करते हैं, उसी के बेसिस पे तैयारी करते हैं, तो फिर हमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर CET हो गया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नहीं हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर हम लोग कंफ्यूज रहते हैं, हम लोग परपेचुअली कोई ना कोई बहाना ढूंढते रहते हैं खुद को कंफ्यूज करने का, तो वो बिहेवियर अगर हम लोग कंटिन्यू करते हैं तो हम लोग फंसेंगे ही फंसेंगे, चाहे वो रेगुलर CGL हो या CET हो ले, ठीक है। तो बस काम रहिए, ठीक है, कंपोज रहिए। और ऑब्वियसली SSC ने आपके लिए इतना तो कर दिया है कि पैटर्न पहले ही चेंज कर दिया है, ठीक है। तो उस पैटर्न को बस फॉलो करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, 4-5 घंटे पढ़िए, काफ़ी है। अभी आपके पास वक्त है CGL 2024 होने में, अभी मुझे लगता है कि 6 महीने से कम का वक्त तो हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो इसलिए आप बिल्कुल आराम आराम से भी पढ़ सकते हैं। जो भी आपका वीक पॉइंट है उसको स्ट्रांग बनाने की तरफ अपना टाइम इन्वेस्ट कीजिए, ना कि ये सोचने में टाइम इन्वेस्ट कीजिए कि यार CET लेगा कि CGL लेगा, SSC लेगा, उतना आपको दिमाग नहीं लगाना है। और अगर CET आता भी है तो सिर्फ टीयर 1 CET लेगा, टीयर 2 तो वैसे भी CGL ही SSC ही लेने वाला है, ठीक है। तो इसलिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, पढ़ाई पे फोकस कीजिए, मेरा बस यही मतलब है इस वीडियो को बनाने का, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।